फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, टेस्टबुक का जुलाई मेगा सेल ऑफर चल रहा है। यहां पर आप ईयरली टेस्टबुक का पास खरीद सकते हैं मात्र 299 रुपये में। लेकिन अगर आप यहां पर मेरा Coupon Code यूज़ करते हैं EG10 तो आपको यहां पर 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा और यही ईयरली पास आपको 270 रुपये में मिल जाएगा। फिर आप Group d NTPC या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं डिटेल्स दे रहा हूँ, वहाँ से लिंक पर जाकर आप जो है इसको बाय कर सकते हैं। और hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज की इस वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Ntpc के CBT 2 exam के लिए आप 60 दिन में किस तरह से प्रिपरेशन कर सकते हैं, कौन कौन सी बुक्स आपको यहाँ पर पढ़नी चाहिए, पूरी स्ट्रेटेजी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखिए, अगर बात करते हैं Ntpc CBT 2 exam की, तो हालांकि आप लोगों के पास काफ़ी यहाँ पर टाइम बचा हुआ है, लगभग 3 महीने आपके पास हैं। इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि Ntpc का जो CBT 2 का एग्जाम है वो एक्सपेक्टेड कौन से मंथ में हो सकता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है 60 days strategy for NTPC CBT 2 exam. सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप CBT 2 के लिए प्रिपरेशन करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि CBT 1 में आपका कितना स्कोर आ रहा है और क्या उस स्कोर पर आपका सिलेक्शन CBT 2 के लिए हो सकता है। तो इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया था, यहाँ पर मैंने उसमें एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको बताया था, सेफ स्कोर के बारे में बताया था। वो वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो बहुत ही अच्छा एनालिसिस मैंने उस वीडियो में किया था, वो वीडियो आप जाकर देख लीजिए, आपको पता लग जाएगा कि कितने रो मार्क्स पर आपका सिलेक्शन CBT 2 exam के लिए हो सकता है। अब देखिए, अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं और आपको लगता है कि आपका जो सिलेक्शन है वो CBT 2 में हो सकता है, तो यहाँ पर कम से कम आपके पास 3 महीने बिल्कुल सेफ है। कहने का मतलब क्या है कि जो CBT 2 का एक्सपेक्टेड डेट है, यानी कि जो CBT 2 का एग्जाम है वो आपका नवंबर से पहले नहीं होने वाला है। इसका जो मैंने वीडियो बनाया था वो भी अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप जरूर देखें, वहां पर मैंने पूरी तरह से एनालिसिस करके आपको बताया है कि नवंबर से पहले जो आपका CBT 2 है वो एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट कराना पॉसिबल नहीं है। तो कहने का मतलब है कि आपके पास बिल्कुल 3 महीने यहाँ पर सेफ है। लेकिन मैं आपको 2 महीने की स्ट्रेटेजी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि देखिए 2 महीने में आप लोग क्या कर सकते हैं, अपना सारा सिलेबस यहाँ पर रिवाइज कर सकते हैं, कौन कौन सी बुक से करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद अगर आपके पास 1 महीना बचता है तो फिर से आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि CBT 2 के लिए आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी हो सकती है। अब बात करते हैं कि किस तरह से आपको CBT 2 के लिए प्रिपरेशन करना है। देखिए, अगर आप लोगों ने CBT 1 का एग्जाम दिया है तो कहीं ना कहीं आप लोगों ने अपना सिलेबस भी कंप्लीट करा होगा, अपनी स्टडीज आप लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट करी होगी, सारे सब्जेक्ट के आप लोगों ने जो है नोट्स भी बनाए होंगे, सारे कंसेप्ट्स आप लोगों ने समझे होंगे। क्योंकि देखिए CBT के एग्जाम को वही स्टूडेंट क्रैक करेगा जिसने यहाँ पर CBT 1 के लिए मेहनत करी है। तो अगर आप लोगों ने CBT 1 के लिए मेहनत करी होगी तो आप लोगों ने नोट्स भी बनाए होंगे, आप लोगों ने कंसेप्ट को समझा भी होगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको उन्हीं नोट्स को ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करना है। देखिए, यहाँ पर आपको नई चीजें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि Ntpc CBT 1 और CBT 2 का जो सिलेबस है वो लगभग 99% सेम है। तो यहाँ पर आपको अपने नोट्स को ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करना है, जो कंसेप्ट्स आप लोगों ने अपने नोट्स में लिखे हुए हैं उनको शार्प करना है, ज्यादा से ज्यादा उन नोट्स को जो है पढ़ने के बाद आपको अपने टॉपिक्स को क्लियर करना है। साथ ही यहाँ पर देखिए, अगर आपने CBT 1 का एग्जाम दिया है तो एग्जाम देने के बाद आपको कहीं ना कहीं ये बात जरूर पता चल गई होगी कि आपका कौन सा पोर्शन वीक है, क्योंकि जब आप लोगों ने यहाँ पर क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट किया था तो आपको वहां पर पता लग गया होगा कि कौन से पोर्शन से आप क्वेश्चंस को कम अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, CBT 2 में आपको अपने वीकर सेक्शन पर जो है ज़्यादा फोकस करना है, यानी कि जो सब्जेक्ट आपका CBT 1 में वीक रह गया था उस पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है। अगर आप अपने वीकर सेक्शन पर ज़्यादा फोकस करते हैं, उसको थोड़ा शार्प बना लेते हैं, तो यहाँ पर CBT 2 में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। बात करते हैं कि किस तरह से आपको पढ़ना है। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, मैंने प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया था, अगर Ntpc का CBT 2 आपको क्रैक करना है तो CBT 1 के सारे सब्जेक्ट के सारे क्वेश्चन आप जरूर पढ़ लीजिए। कहीं से आप लोग जो है बुक का अरेंजमेंट कर सकते हैं, कहीं से PDF का अरेंजमेंट भी कर सकते हैं। बाकी देखिए कुछ PDF आपको मैं भी अवेलेबल कराने वाला हूं माई बुक लो ऐप पर। CBT 1 के जितने भी क्वेश्चन है वो धीरे धीरे अरेंज करके जो है उस पर मैं अपलोड करने वाला हूं, तो वहां पर आप लोग जाकर मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए। माई बुक लो के नाम से जो है ऐप है, उसको आप जाकर इंस्टॉल करिए, उसमें मेरी प्रोफाइल मिलेगी Bala g education, उसको फॉलो कर लीजिए, वहां पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। बाकी कहीं से अगर आपको जो है इन क्वेश्चंस की बुक मिल जाती है तो वो आपको जरूर ले लेनी है। कहने का मतलब है कि CBT 1 के जितने भी क्वेश्चन है, चाहे वो मैथ्स के हैं, रीजनिंग के हैं, जनरल साइंस के हैं या जनरल नॉलेज के हैं, वो सारे आपको जरूर करने हैं। यहां से आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा CBT 2 में। साथ ही अगर आपने जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस नहीं किए हैं, कहने का मतलब है कि जो आपके Ntpc के पुराने एग्जाम हुए हैं, अगर आपने वो क्वेश्चंस नहीं पढ़े हैं या उनके लिए जो है आपने कोई बुक नहीं ली है, तो यहां पर आपको ये क्वेश्चंस जरूर पढ़ने हैं। और इसके लिए आपको बुक लेनी है यूथ कॉम्पिटिशन टाइम्स की। देखिए यूथ कॉम्पिटिशन टाइम्स की जो बुक आती है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल रहती है। उसमें आपकी मैथ्स, रीजनिंग, जनरल साइंस और जनरल नॉलेज सभी के लिए बुक्स अवेलेबल है, तो वो बुक आपको जरूर ले लेनी है। वहां से आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जरूर पढ़ने हैं। अब बात करते हैं कि बेस्ट बुक आप लोगों के लिए कौन सी रहेगी अगर आप CBT 2 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखिए मैथ के लिए मैं यहां पर आपको हाईली रिकमेंड करूंगा RS Agarwal. अब देखिए RS Agarwal का जो लेटेस्ट एडिशन है वो मैं आपको इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं क्योंकि RS Agarwal में जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो थोड़े से कम है और यहां पर क्या है आपको सभी टाइप के क्वेश्चन मिक्सचर वे में मिल जाएंगे। कहने का मतलब है कि सारे क्वेश्चन यहां पर मिक्स दिए हुए हैं, सेपरेटली क्वेश्चन पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है। जिस तरह से SD Yadav में क्या है सेपरेटली क्वेश्चन दिए होते हैं, यहां पर आपको मिक्स क्वेश्चन मिलेंगे। क्वेश्चन का लेवल भी RS Agarwal में बहुत ही अच्छा रहता है, तो प्रैक्टिस के लिए RS Agarwal बिल्कुल बेस्ट बुक रहेगी। अगर आप CBT 2 के लिए जो है प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्रैक्टिस के लिए आप RS Agarwal कर सकते हैं। रीजनिंग की अगर मैं बात करूं तो रीजनिंग के लिए यहां पर मैं अरिहंत आपको रिकमेंड करूंगा। अरिहंत की बुक बहुत ही अच्छी है, क्वेश्चन का लेवल बहुत ही अच्छा रहता है। CBT 2 के लिहाज से आप लोग अरिहंत की बुक कर सकते हैं, वर्जन का लेवल भी बहुत अच्छा है और काफी नामी पब्लिकेशन है। बात करते हैं साइंस और जीके की, तो देखिए साइंस और जीके के लिए आपको सिर्फ यूथ कॉम्पिटिशन टाइम्स की बुक ले लेनी है प्रीवियस ईयर की, वहां से आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करने हैं। साथ ही मैंने आपको बताया है CBT 1 के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे आपको पढ़ने जनरल नॉलेज के लिए। साथ ही यहाँ पर आपने जो नोट्स बनाए हुए हैं जनरल साइंस के या जनरल नॉलेज के, वो नोट्स आपको पढ़ने हैं, उससे एक्स्ट्रा आपको कुछ भी नहीं करना है। और लास्ट और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है वो है आपके प्रैक्टिस सेट। देखिए अगर आप लोग ऑफलाइन प्रैक्टिस सेट लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा किरण पब्लिकेशन और अरिहंत पब्लिकेशन, इन दोनों में से किसी भी पब्लिकेशन के आप लोग जो है प्रैक्टिस सेट ले सकते हैं। अरिहंत पब्लिकेशन के सेट मैंने खुद लगाए थे Ntpc CBT 1 के लिए, तो बहुत ही अच्छा लेवल है और बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस वहां पर दिए होते हैं। अगर आप ऑनलाइन लगाना चाहते हैं तो टेस्ट बुक सबसे बेटर है, टेस्ट बुक पर सबसे ज्यादा स्टूडेंट आपको मिलते हैं, आप लोग अगर टेस्ट बुक का पास खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं, वहां से जो है आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप जो है मेरा वहां पर Coupon Code Use करते हैं EG10 तो आपको जो है 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो टेस्ट बुक के मॉक टेस्ट आपको जरूर लगाने हैं। देखिए यहाँ पर मॉक टेस्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डेली 2 मॉक टेस्ट आपको लगाने ही है, क्योंकि देखिए आप लोगों ने अपने टॉपिक्स भी कवर किए हुए हैं, आप लोगों ने सारी चीजें पढ़ी हुई हैं। तो यहाँ पर आपको क्या है, डेली 2 मॉक टेस्ट लगाकर अपनी तैयारी को चेक करना है, अपने वीकर सेक्शन को जो है फाइंड आउट करना है, कौन सा पोर्शन आपका वीक है उसका पोर्शन को फाइंड आउट करके उस पर एक्स्ट्रा काम करना है। तो इस तरह से आप लोग जो है 60 दिन में एक बहुत ही अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। लेकिन यहां पर कंडीशन यही है कि डिसिप्लिन और रेगुलरिटी के साथ अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो CBT 2 का एग्जाम क्रैक करने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता है। और गाइस मैं आपको बता दूं, इतनी बड़ी मात्रा में वैकेंसी आपको Ntpc में शायद ही दोबारा देखने को मिलेंगी। तो यहां पर आपको पूरी ताकत के साथ पढ़ना है, पूरे डिसिप्लिन और रेगुलरिटी के साथ पढ़ना है। जो स्ट्रेटेजी मैंने आपको बताई है 60 दिन में आप इसको कंप्लीट करें। उसके बाद अगर आपके पास टाइम बचता है तो आप फिर से उसको रिवाइज करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन CBT 2 में हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं आज मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप लोग सेटिस्फाई होंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। बाकी अगर आप लोग टेस्ट बुक का पास खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं डिटेल्स दे रहा हूं, वहां से जाकर आप लोग जो है 10% के एक्स्ट्रा डिस्काउंट के साथ आप लोग टेस्ट बुक का ईयरली पास खरीद सकते हैं।